Hey guys, this is a Monu, you are watching Naukari Portal. So भी जीडी के जो भी एस्पायरेंट्स हैं उसके लिए एक बहुत गुड न्यूज़ है, क्योंकि जीडी का notification आ गया है एसएससी के द्वारा। सो, इसका जो डेट है ये ऑनलाइन का ये तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस से है और एक बारह दो हज़ार बाईस तक इसका लास्ट डेट है। और यहाँ पे लास्ट डेट जो पेमेंट है वो एक बारह दो हज़ार बाईस तक है। और इसका जो schedule of base of exam है वो जनवरी दो हज़ार तेईस है, ठीक है। और इसमें जो पोस्ट है ये पोस्ट आप लोग को बता देते हैं कि सबसे पहले ये वैकेंसी ये बता देते हैं, application will accept so the online. इसमें जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके बाद फिर आप लोग का फिजिकल टेस्ट होगा जिसको आप लोग बोलते हैं पीटी। उसके बाद उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। सीबीटी के बाद आप लोग का फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद डीएमई होगा, document verification, detail of medical examination और PST, PT physical efficiency test, उसके बाद पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसके बाद detail of medical examination DME वो होगा। उसके बाद फिर आप लोग का review of RME, review of medical examination will be schedule and conduct by the CAPF, ठीक है। तो इसका जो टोटल सीट का बात करें तो सीट जो है आप लोग देख सकते हैं टोटल जो है ये एनसीबी टोटल यहाँ पे दिखाया गया है कि चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर सीट है, ठीक है। जिसमें कि बीएसएफ में आप लोग देख सकते हैं कि बीएसएफ में सबसे ज़्यादा है दस हज़ार चार सौ संतानवे। फिर उसके बाद जो है सीआरपीएफ में आठ हज़ार नौ सौ ग्यारह है। उसके बाद फिर सोलह सौ संतानवे जो है एआर में है। और यहाँ पे सीआईएसएफ का बात करें तो सीआईएसएफ में टोटल सीट जो है सौ है, ठीक है। जिसमें ईडब्ल्यूएस का नाइन है, ओबीसी का अठारह है, एससी का आठ है। तो ये टोटल सीट है। और इसका जो पे स्केल जो होगा लेवल वन होगा, आप लोग देख सकते हैं अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ होगा। और एनसीबी के लिए जो होगा वो लेवल थ्री होगा, इक्कीस हज़ार से सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ इसका सैलरी होगा, जिसमें फिर आप लोग का इसमें जो भी अलाउंस होगा वो अलाउंस आप लोग का जुटेगा।
ठीक है। और इसमें जो एज दिया गया है, ये नेशनल सिटीजनशिप जो दिया, candidate must be citizen of India, vacancies in C A P F and A R R state U T R wise, hence a candidate must submit domicile P R C against his state U T, ठीक है। तो आप लोग स्टेट मतलब मीन्स सिटीजन ऑफ इंडिया का होना चाहिए। और अगर इसका एज का बात करें तो एज जो है 18 से 23 इयर्स रखा गया। और आप लोग का डेट ऑफ बर्थ जो होना चाहिए वो 2005 और 2000 के बीच में होना चाहिए। और जो भी अपर एज मीन्स जो भी रिलैक्सेशन एज जो है S T S C O B C जिसको रिलैक्सेशन दिया गया है वो जीरो टू वन नाइन सेवन के अर्लियर नहीं होना चाहिए, ठीक है। उससे पहले बॉर्न नहीं होना चाहिए। यहाँ पे दिया candidate should not have been born earlier than two zero one nineteen ninety seven. यहाँ पे एज रिलैक्सेशन का बात करें तो एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स दिया गया, ओ बी सी के लिए तीन इयर्स, एक्स सर्विसमैन के लिए तीन इयर्स और children and dependent victims kill ninety four Gujarat unreserved उसको फाइव इयर्स दिया गया, ठीक है। और इसका बात करें process of certification, format of certificate, तो इसका जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए, the candidate must have pass matriculation ten class examination from a recognise board या कोई भी यूनिवर्सिटी से, ठीक है, टेंथ होना चाहिए। और जिसमें अगर जिसके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, एनसीसी सी के लिए पाँच परसेंट दिया गया maximum marks of the examination, NCC B के लिए थ्री परसेंट दिया गया और एनसीसी ए के लिए टू परसेंट दिया गया, जिसमें आप लोग को रिलैक्सेशन दिया जाएगा जो भी आप रिटर्न एग्ज़ाम दीजिएगा of the examination. How to apply का बात करें तो आप लोग इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट इस पर जाके आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए फ़ोटो का जो दिया के बी बीस के बी से पचास के बी होना चाहिए, ठीक है। Image dimension of the photograph should about three point five centimetre से फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए। एप्लीकेशन फ़ी जो इसका रखा गया ये सौ रुपये रखा गया एप्लीकेशन फ़ी, क्योंकि आप लोग जो भी एसएससी के एस्पायरेंट्स होंगे तो उनको पता होगा कि उसका सौ रुपये ही फ़ी रखा जाता है।
सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन का बात करें तो यहाँ पे दिया गया सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन देख लीजिए। Centre of region Bihar Uttar Pradesh के लिए है। यहाँ पे ईस्टर्न रीजन अंडमान निकोबार इस झारखंड के लिए यहाँ पे बताया गया है। कर्नाटक केरला के लिए ये है। Madhya Pradesh north region Arunachal Pradesh. So ये एग्ज़ाम सेंटर दिया गया, आप लोग जो भी स्टेट से हैं अपने नज़दीकी सेंटर ही डालें कि जाने में आसानी होगी। और इसका अगर बात करें स्कीम ऑफ एग्ज़ामिनेशन का, तो एग्ज़ामिनेशन जो होगा ये 60 मिनट का एग्ज़ाम होगा, जिसमें पार्ट ए होगा general intelligence and reasoning 20 question, general knowledge and general awareness 20 question, और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स 20 क्वेश्चन, और हिंदी इंग्लिश जो होगा वो 20 क्वेश्चन होगा। मार्क्स जो है टोटल 40, इसमें इसमें 40, इसमें 40, मीन्स ये मैक्सिमम मार्क्स टोटल 160 मार्क्स का होगा। देख सकते हैं 40 40 80, फिर 40 40, टोटल 160। और टाइमिंग जो दिया गया है 60 मिनट्स, 1 आवर्स। ये जो है क्वेश्चन होगा ऑल क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, multiple type. They will be candidate negative marking zero point zero point five zero mark of each wrong answer. Candidate are therefore advise to keep the mind while answer question. ठीक है, नेगेटिव 0.50 होगा। ठीक है, इसका जो एग्ज़ाम का सिलेबस है देखिए, जनरल इंटेलिजेंस का है, general knowledge, elementary mathematics, Hindi English, उसके बाद फिजिकल पीएसटी और पीटी होगा आप लोग के रिटर्न होने के बाद। रिटर्न होने के बाद ये देखिए मेल के लिए जो है 5 किलोमीटर 24 मिनट, फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में दिया गया। For candidate the belonging Leh Ladakh region, for Ladakh region ये दिया गया ओनली लद्दाख रीजन के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े छः मिनट में, 800 मीटर 4 मिनट में मेल फीमेल के लिए। उसके बाद पीएसटी होगा, पीएसटी मेल के लिए जो रखा गया वो 170 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन। और फिर यहाँ पे शेड्यूल कास्ट के लिए एक एक सौ बासठ पॉइंट फाइव और फीमेल के लिए एक सौ पचास पॉइंट जीरो। ठीक है, नॉर्थ रीजन, मध्य प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, ठीक है, schedule caste S C S T के लिए बताया गया है। ये यहाँ पे जो है कैंडिडेट द एक्सपेंडेड, ये जो है एस टी के लिए जो दिया गया है अनएक्सपेंडेड मीन्स 80 और मिनिमम एक्सपेंडेड 5 सेंटीमीटर आप लोग को फुलाना है मेल के लिए। यहाँ पे एस बिलोंगिंग फॉर शेड्यूल का 76, इसको फुलाना है 5 सेंटीमीटर। ठीक है, फिर ये, ये Dogra state of UT Assam Himachal Pradesh Ladakh 78 है, इसको फुलाना है 5 सेंटीमीटर। नॉर्थ रीजन के लिए मेघालय मिजोरम 77 है, फुलाना है 5 सेंटीमीटर। उसके बाद फिर आप लोग का मेडिकल होगा, पीटी और पीएसटी होने के बाद फिर आप लोग का मेडिकल होगा, जिसमें मेडिकल में all the time DME following documents will be verify. Matriculation, secondary examination certificate, proof age, name and education qualification, फिर domicile certificate, permanent resident certificate PRC issue by the competent authority, valid for जिसके पास एनसीसी होगा valid for NCC certificate if applicable. तो ये सब आप लोग का, अ, होगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में, ठीक है। उसके बाद थोड़ा हम आज ये बताया गया है कि the, the in addition the admission certificate mandatory carry up to passport size photo, colour photo, voter card, date of birth, print of admission certificate. में से एग्जामिनेशन सेंटर पे आप लोग को ये फ़ोटो ले जाना है दो, और एक कोई भी प्रूफ लेके जाना है। यहाँ पे दिया मोड ऑफ सिलेक्शन, जिसमें यूआर के लिए 30% लाना, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के 25%, ऑल अदर कैटेगरी के लिए 20%, ठीक है। यहाँ पे एनसीसी 5 वो तो बता दिए थे, 5% 30% टोटल मार्क्स में ऐड होगा। यहाँ पे candidate given preference of the CAPF organisation in the order of priority in the online application for filling the 7 preference shall be essential. Means आप लोग को ये प्रेफरेंस डालना है, जो आप लोग फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी डाल सकते हैं, SSB, CRPF, NCB, ठीक है। थोड़ा सा मैं इस फॉर्म का भी रिव्यू कर देता हूँ कि आप लोग फॉर्म कैसे फिलअप करना चाहिए, लेकिन टाइम भी एक्सेस हो गया है, ठीक है। तो ऐसा होगा तो मैं फिर कोई इसका एक न्यू वीडियो बना दूँगा, फॉर्म कैसे फिलअप करना है, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। और मेरे चैनल पे जो नए कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। फेसबुक और टेलीग्राम पेज से अवश्य जुड़े हम मेरे जो भी उसके, मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज का लिंक और टेलीग्राम का लिंक डाल देता हूँ, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद।